तो इसमें आप ये जो पहला मकान है आप इसे देख सकते हैं, इसमें क्या गलती की गई है कि इसमें जो है इनका प्लिंथ बीम उसे जो रोड का लेवल है, जो सड़क लेवल है, उससे नीचे रखा गया है, उस लेवल पर दबा दिया गया है। तो इससे होगा क्या, जब भी इस एरिया में जल भरा होगा, पानी भरने की समस्या होगी, तो यह पानी ईंट पकड़कर ऊपर की तरफ देगी और मकान में सीलन की समस्या चढ़ने लगेगी। तो ये तरीका बिल्कुल भी गलत है। आप अगर अपने मकान को बनाते हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखें, जो आपका प्लिंथ बीम है उसे रोड के लेवल से कम से कम दो से ढाई फीट ऊपर रखें। और आप यहाँ दूसरा एग्जाम्पल देख सकते हैं, यह मकान आप देख रहे हैं जिसमें जो है नीचे चार फीट तक पूरी आरसीसी की नौ इंच वॉल उठाई गई है। आप यहाँ देख रहे हैं, ये जो वॉल आप देख रहे हैं ये पूरी चार फीट के हाइट तक के आरसीसी की वॉल है। तो ये तरीका है तो सही, ये पानी की जो ground level की समस्या है उसे पूरी तरीके से ख़त्म कर देता है, लेकिन इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है, इसे हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। इसमें आपकी जो मकान की कॉस्ट होती है, टोटल कॉस्ट होती है, उसका फोर्टी परसेंट जो पैसा है वो इसी में इन्वेस्ट हो जाता है। तो ये हर किसी के लिए संभव नहीं है कि वो अपने ground level पर इतना खर्चा करे। तो ये तरीका सभी के लिए नहीं है, ये तरीका है तो राइट, लेकिन ये सब के लिए नहीं है। तो ये तरीका भी हम कह सकते हैं कि इसे ज़्यादातर लोग अपना नहीं सकते। और ये जो आप तीसरा तरीका है, आप ये जो तीसरा एग्जाम्पल है इसे देखिए, इसमें जो है जो मकान के ऑनर है, जो हाउस के ओनर है, जो जिनकी ये दुकानें हैं, उसमें गलती क्या की गई है कि इनके मकान को रोड के लेवल से बिल्कुल ही नीचे दबा दिए गए। तो अभी तो ये चीज़ इन्हें पता नहीं चल रही है, लेकिन ये समस्या बाद में इन्हें होगी। देखिए, आप एक चीज़ का ये भी ध्यान रखिए कि जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं उन्हें आपके मकान से कोई लेना देना नहीं होता है, उन्हें केवल अपने प्रॉफिट से लेना देना होता है। वो आपको ऐसी सलाह कभी नहीं देते हैं जिससे आपका मकान लंबे समय तक चल सके, जिसमें दोबारा आपको जल्दी काम नहीं करवाना पड़े। और कई कॉन्ट्रैक्टर तो ऐसे भी होते हैं जिसके बारे में बेचारे उन्हें ही पता नहीं होता, तो वो हाउस के ओनर को क्या बताएंगे। अब इसमें आप ये जो चौथा एग्जाम्पल है इसे देखिए, इसमें जो है ग्राउंड बीम इसे रोड के लेवल से कम से कम दो से ढाई फीट ऊपर रखा गया है। तो ये जो तरीका है, ये जो तरीका है ये सबसे बेस्ट तरीका है। इससे जो ground level पर पानी नीचे से खींच के दीवार ऊपर देती है, जो सीलन की समस्या है जो नीचे से ऊपर की तरफ चढ़ती है, इससे बिल्कुल छुटकारा पाया जा सकता है और इस तरीके को हर कोई अफोर्ड कर सकता है। तो आप इस तरीके को ध्यान में रखें। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।